क्यों नारी के पेट में कोई बात नहीं छुपी रह सकती और इसका mahabharat से क्या नाता है? क्यों कहते हैं कलयुग में श्राप का असर तुरंत नहीं होता? कलयुग की शुरुआत पाँच हजार साल पहले हो चुकी है और इसका अंत होने में अभी लाखों साल बाकी हैं। सबसे प्रमुख चार युग जो हमारे ग्रंथों और पुराणों में सबसे खास बताए गए हैं वो है सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग। जब कलयुग में पाप अपने चरम पर होगा तो क्या उस युग में मनुष्य को श्राप लगने का कोई महत्व रह जाएगा? सतयुग ने ऋषि मुनियों के पास अपार शक्ति होने के बावजूद उन्होंने कभी इस शक्ति का कोई गलत फायदा या फिर इनका दुरुपयोग नहीं किया। जैसा कि हमने बहुत से धार्मिक धारावाहियों में देखा है कि उनके श्राप का असर इतना तीव्र होता था कि तुरंत ही उसका प्रभाव दिखना शुरू हो जाता था। और उस समय ऋषि मुनि ये जानते थे कि उनके श्राप का बुरा प्रभाव उस व्यक्ति प्राणी पर पड़ेगा जिससे उसको हानि होगी, इसलिए उन्होंने कभी भी अपने शक्ति का गलत इस्तेमाल नहीं किया। उस समय तो कई मनुष्य ईश्वर की कठोर तपस्या और आराधना कर दिव्य शक्तियों को भी अर्जित कर लेते थे, पर उन्होंने भी कभी द्वेष भावना से किसी को श्राप नहीं दिया, क्योंकि उनको पता होता था कि उनके श्राप का असर होगा ही होगा और गलत तरीके से इस्तेमाल करने पर दिव्य शक्ति कम अथवा खत्म भी हो सकती थी। आज से पहले के जो तीन युग थे उनमें पाप होता नहीं था, और अगर पाप होता भी था तो उसका नाश करने के लिए स्वयं भगवान किसी न किसी रूप में प्रकट हो जाते, अवतार लेके आते थे। भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन ने भगवत गीता में कहा है कि तीन युगों में तो इंसान ने कोई पाप नहीं किया, मगर कलयुग में इंसान बहुत पाप करने वाला है और इससे छुटकारा पाने के लिए श्री हरि का नाम लेना पड़ेगा। कलयुग में पाप होने की वजह से पुण्य आत्माएं बहुत कम होंगी और पापी आत्माएं बहुत संख्या में होंगी, और इस कारण किसी को भी श्राप का प्रभाव जल्दी पड़ने वाला नहीं होगा। अगर कलयुग में कोई किसी को श्राप देगा तो उसका प्रभाव तो पड़ेगा, पर उसका असर धीरे धीरे होगा, क्योंकि इस व्यक्ति ने श्राप दिया है उसने भी कहीं ना कहीं अपने जीवन में पाप किए होंगे, जिसकी वजह से उस श्राप का असर धीरे धीरे होगा। भगवान इस संसार में संचालन करने के लिए पहले भी थे, अभी भी हैं और भविष्य में भी रहेंगे। हमें केवल ईश्वर पर भरोसा रखना है और व्यक्ति ईश्वर पर श्रद्धा रखते हैं उन पर ईश्वर हमेशा नजर बनाए रखते हैं। जैसे किसी आशीर्वाद से शुभ योग बनता है, ठीक उसी प्रकार किसी के श्राप से अशुभ योग भी बनता है। अधर्म की जीत कभी नहीं हुई है, चाहे भूतकाल भविष्य काल हो या फिर वर्तमान काल हो। अगर आशीर्वाद में विश्वास है और उसके प्रभाव में विश्वास है तो श्राप और किसी पाप की वजह से श्राप के असर पर भी विश्वास रखना पड़ेगा। mahabharat में भी बहुत श्राप दिए गए और इन श्रापों में से कुछ श्रापों के प्रभाव मनुष्य अभी भी भुगत रहे हैं। क्यों नारी के पेट में कोई बात छुपी नहीं रह सकती? क्यों नारी के पेट में कोई बात छुपी नहीं रह सकती ये बात तो काफी प्रचलित है कि कोई भी स्त्री अपने पेट में कोई बात ज्यादा देर तक छुपा कर नहीं रख सकती, मगर आपको ये पता होगा कि इसका कारण भी एक श्राप ही है जो युधिष्ठिर ने दिया था। जब उसे पता चला कि उसकी मां kunti को ये पता था कि कर्ण pandav ओं का सबसे बड़ा भाई है, पर इस सच को kunti ने pandav ओं से छुपा कर रखा और युधिष्ठिर को इस बात की गलानी हुई कि pandav खुद अपने ही बड़े भाई का मृत्यु का कारण बन गए हैं। इसके बाद युधिष्ठिर ने समस्त नारी जाति को यह श्राप दिया कि आज के बाद कोई भी नारी अपने अंदर कोई भी बात छुपा नहीं पाएगी और इस श्राप का प्रभाव आज भी कलयुग में नारी जाति को झेलना पड़ रहा है। धर्म कथाएं के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।